नमस्कार दोस्तों मैं हैं राजेश और आप देख रहे हैं Angel Tech Analysis तो आज चर्चा करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में और बैंक निफ्टी में जो स्टॉक्स टेट करते हैं उनके बारे में उससे पहले आपसे में रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए विकाउज मैं आप लोगों के लिए ऐसे नोलेज जिसे भरी होई वीडियो जो है मैं डेली लेकर आता हूँ और निफ्टी बैंक की जो हम यहाँ पर डेली अनलसिस करते हैं विकाउज हम अप्शन ट्रेडर हैं तो अप्शन ट्रेडर अगर आप हैं तो आप हमारा चैनल जरूर जोईन कर सकते हैं तो चलिए यह चुरू करते हैं बात करेंगे जो फ्राइडे के सेशन में जो मूब होई बैंक इनिफ्टी के बारे में उसके बारे में मैं जो है फ्राइडे को वीडियो नहीं पोस्ट कर सका विकाउज सोटी दिवाली की शॉपिंग को जारा करनी थी तो यहाँ पर देखिए यह जो फ्राइडे की जो कैंडल बनी होई है इसको अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक हैमर कैंडल दिख रहा होगा और एक हैमर कैंडल यह देखें फाइनली जो है गैपा फिल करने के बाद यह हैमर कैंडल बना है तो ये जो candle आप देख रहे हैं ये कल के session की है means आप कह सकते हैं ये जो more trading की है more trading में जो bank nifty ने जो है अच्छी move मतलब कह सकते हैं कि जो मतलब एक गंटे के अंदर जो है 200-200 point की जो हम move करें उसको हम एक अच्छी move कह सकते हैं तो फिलाल अभी हम इसकी Friday के session के बारे में बात करेंगे उसके बाद के लिए more trading की जो candle बनी है इसके बारे में बात करेंगे अब यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर bank nifty आपको जो है यहाँ पर एक clear cut 29,30 के उपर या 29,50 के उपर 15-20 मिनट तक trading करनी पड़ेगी अगर हम अगर यह कहें कि अब जो है Tuesday के session में 29,50 के ओपर अगर यह sustain होने लग जाता है तब तो हम यहाँ पर buying side जा सकते हैं और दूसरा देखिए क्या हो सकता है यहाँ पर gap up opening अगर मान लेजी 29,50 के उपर होती है तो वहाँ से हम clear cut buy side जाएंगे अब sell के लिए हमारे पासरे fake scenario होगा उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए 5 मिन का चार्ट यहाँ पर खोल लूगा मार्केट ने सस्टेन करना शुरू कर दिया मिन्स यहाँ से जो है नीचे जाने की कोशिश भी नहीं कि इसने यहाँ पर देखें एक दो तीन चार पांच छे सार्ट नो दस क्यारा बरत तो यहाँ पर 12 के अंतर जो है यहाँ पर बनाया था और फाइनली यहाँ पर देखिए कंटीनियू एक यहाँ पर जो है दो केंडल में कापी अच्छी मूव दी उसके बाद यहाँ पर इसका ब्रेक आउट हुआ यहाँ पर हम क्या सकते हैं कि यह जो ब्रेक आउट यहाँ पर हुआ था इस ब्रेक आउट के बाद फिर हमने यहां पर एक sell trade बनाया था बस sell trade में बहुत ही कम point वे खाओ देखिए market छोड़ सी वोईटाल लग दी थी कि एकदम सी उपर जा रही है एकदम सी नीचे आ रही है तो market वोईटाल लग रही थी सो हमने अब उसके बाद देखिए market ने किस तरह से move किया अब market देखिए यहां पर एक range बना रहा है जैसा कि अगर आप ध्यान से देखेंगे मैं आप लोगों को यह इस तरह से draw करके अगर दिखाऊंगा तो काफी अच्छे से आप लोगों को पता चलेगा यहां पर यह देखिए अब market ने क्या किया यहां पर एक range बनाना शुरू कर दिया अब market ने यहां पर range बनाया कबसे यह 10 बच के 20 मिनथ के बाद से लेकर के यहां पर 13 बच के 45 मिनथ में आपकर आसकते हैं यहां पर 3 घंटे से जादा कि यह जो रेंज बन गये थी और फाइनली यहाँ पर जब range का breakout हुआ था तो हमने यहाँ पर जो है call बाय करे थी और यहाँ पर हमको काफी अच्छा move मिला था अच्छा हमने यहाँ पर profit बनाया था कि हमने फ्राइडे के session में जो trade लिए वो किस base पर लिए थे मैंने आपको logic समझा दिया है अब हम बात करेंगे कि अब जो है कल के session में क्या हो सकता है ठीक है अब मैं यहाँ पर 15 मिट का chart लगाँगा और 15 मिट के chart में जो है हम यहाँ पर जानने कोशिश करेंगे सो और मैं आप कभी भी जो एक retail trader है तो हमेशा सोचेगा कि मुहरत में जो है लोग buy करेंगे लोग खरीदारी करेंगे ठीक है ना क्योंकि एक जैसा आप word से ही देख सकते हैं इसका मतलब starting है beginning है ठीक है तो यहाँ पर लोग सोचेंगे जो retail trader है इनके psychology मतलब अभी बहुत grow नहीं हुई है ज एक जैसल से बताने कोशिश करऊँगा यहां पर आपको जो है पैंसिल चार्ट से बताने कोशिश करोंगा यह देखिए यह ऐसे इस तरह से उपर की तरफ गया फिर नेचे की तरफ आया और इसको फाइनली यहां से ब्रेक आउट करना चाहिए था ठीक है ना अगर इसको ब्रेक आउट देना है तो यहां से इसको ब्रेक आउट करना चाहिए था जो इसका 28,750 का जो हाई लगा था तो हम यहाँ पर buying करते यह देखिए अब मेरको मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यह चीज़ समझ में आ रही होगी यहाँ देखिए एक प्राइज एक्षन बनने के हम वेट करते और प्राइज एक्षन बनने के बाद जब यहाँ जाज तो पचास का लेवल निकालता तो हम यहा यहाँ पर देखिए जो बड़ी मचलिया बैटी है जो बड़े ट्रेटर बैटे हैं वो रेटेटर को यहाँ से पैसा नहीं कमाने देते हैं यहाँ पर आपको आपनी साइक्लोजी चेंज करनी पड़ेगी आपको जो है मार्किट की मूव समझनी पड़ेगी तब आप हुआ ठीक है अब अगर आप प्राइज अक्षन देखेंगे तो मैं आपको इहाँ पर प्राइज अक्षन पताने जी कोशिश करूँगा यहाँ पर देखिए यहाँ से उपर जाने के बादर क्रेक्चन हुआ फिर ओपर का प्राइज अक्षन नहीं बना फाइलिय अगर यह ब्रिक आउट हो गया ठीक है यह प्राइस एक्षन ऊपर से देखिए ऊपर से नीचे की तरफ आया उसका एक क्रेक्षन होई नीचे की तरफ आया अब जब यह नीचे की तरफ आया तो यहां पर हमने 28,700 की पुट बाइंग करी थी ठीक है मैंने ट्रेड करा था बट मैंने जो है ना तो अप्षन गुरूप में कोई ट्रेड दिया था और ना ही मैंने चैनल में कोई इस तरह का कुछ बताया था कि देखिए आप जो है मार्केट की मूप के हिसाफ से चलिया आप किसी मुहुरत फूरत के चक्कर ने मत पढ़िए अभी ठीक है ना आपको मुहुरत मान लिजी आपने कोई कोई फ्चार्ट करनी है तो आप एक अदर स्टॉक की एपसी बैंक ले लेकि ज़ो अच्छे अच्छे स्टॉक है आप उसमें ट्रेड कर सकते हैं फिर आप इन्डेक्स में स्टॉक करने से बजना चाहिए अगर आपको पकड़ना आता है फिर आप यहां पर ट्रेडिंग कर दो कि यहां पर एक प्राइकिशन बन चुका है यह हाई यह का बात करेंगे कि यहां पर क्या हो सब्सक्राइब हाई उर पर एक श्मिघ्र के श्मकेर देंगा कि यहां पर और पहले यह उम्मीद करता हूं कि देखी जो मैंने यह चीज आपको समझ में आ गई होगी अब हम चलते हैं 15 मिट के चार्ट में और 15 मिट के चार्ट में भी मैं आपको मोरे ट्रेडिंग के बारे में एक चीज बताने की कोशिश करूँगा यहां पर देखिए अगर आप यहां पर द्यान से देखेंगे ठीक है पहले मैं यहां पर इसको डिफ करूँ यहां पर यह एक रजिस्टेंस लेवल था यहां पर आप यहां द्यान से देखिए यह जो था एक रजिस्टेंस लेवल था और रजिस्टेंस लेवल से ही यहां पर रेजिस्टन्स लेने के बाद finally जो है मुर्वे ट्रेडिंग में ये एक देखी अगर ये candle भी आगर 15 मिट के डेखेंगे तो आपको ये डोजी candle दिखाई देगी डोजी candle एक reversal candle होती है देखी डोजी candle तब काम करती है जब एक लंबा uptrend चलता हुआ आ रहा हो या एक लंबा downt session में क्या हो सकता है अब हमारे लिए सबसे ज्यादा important ये trend line है अब मैं market को जो है देखें मैं जो है sell ज्यादा करना पसंद करूंगा rather than buying because यहाँ पर आगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक candle का यहाँ पर एक trend line का यहाँ ब्रेक आउट हो चुका है ये trend line जो मैं नीचे से हमारे लिए सबसे ज्यादा important ये trend line है अगर ये trend line break होती है तो हम यहाँ पर sell side में जाएंगे और sell side में जाने के बाद हमारा पहला target होगा यहाँ पर 28,060 का और दूसरा target होगा 28,700 का तो हमारी ये दो target जो है Tuesday के session के लिए ये trend line break होने के बाद है और अगर buying के side में हम तब ज निकल जाएगा ये देखे ये जो level जो high लगा हुआ है ये 29,030 का तो 29,050 के उपर अगर आप यहाँ पर द्यान से देखेंगे तो आपको एक range दिखाई दे रही होगी ये range में अभी market जो है फसी होई है ठीक है तो अब इसको निकलने देजिए अगर आपको buying side जाना है तो 29,050 का level निकलने देजिए 29,050 के उपर कम से कम 10 मिट अगर मार्कि सस्टेन हो जाती है तो उसके बाद जो हम buying side जाएंगे और अगर इस trend line को break करती है तो हम sell side जाएंगे देखिए अब यहाँ पर clear cut view मैं आपको अब मैं तीन चीज़ आपको यहाँ पर बताऊंगा ठीक है इस तीन सेनरी मैं पर बताऊंगा कि market में क्या हो सकता है देखिए अगर यहाँ पर market मार्केट में फ्लैट ओपनिंग होती है फ्लैट ओपनिंग होने के बाद अगर हमको market इस level पर कहीं मिलती है और कोई very shine मिलने के बाद हम यहाँ से sell करेंगे ठीक है यह तो होगी flat opening की अगर यहाँ पर मार्केट में जो निज आती है और gap down opening हो जाती है तो gap down opening होने के बाद अब हमारे पास यह level है ठीक है मान दिजिए यहाँ पर कहीं gap down opening हो जाती है 27,700,800 के पास कहीं gap up opening हो जाती है या 28,900 के level पर एक opening हो जाती है तो हम wait करेंगे wait कहां तक करेंगे इस support level तक अभी अगर मैं देखिए, आपको यहाँ पर दिखाने कोशिश करूँगा, यहाँ पर देखिए, एक यहाँ पर अभी first bottom यहाँ पर बना हुआ है, अगर market यहाँ पर दुबारा इस level पर आती है, तो यहाँ पर एक double bottom बनेगा, और double bottom बनने के बाद market फिल जो है, उपर की तरफ निकल सकती है, तो इसी का ध्यान देखिएगा, और यहाँ से, अगर देखिए, market यहाँ से continue निकलते हो, उपर की तरफ जाती है, तो हम यहाँ पर sell के लिए देखेंगे, अब देखिए, तीसरा मैं आपको बतायता हूँ, gap up opening, ठीक है, तो यहाँ पर gap up opening आपको मिलता है, कहीं 29,000 के आसपास, या 29,000 के आसपास, तो यहाँ से एक confirmation के बाद ही, हम यहाँ पर sell करेंगे, अगर 29,000 50 का level निकाल लेता है, तो हम यहाँ पर bind sell जाएंगे, तो यह हमारा trading plan है, जो है Tuesday का, ठीक है, जड़ी आईए, अब हम बात कर लेते हैं, bank nifty में जो stocks trade करते हैं, उनके बारे में हो, ठीक है, तो अब यहाँ पर देखे, axis bank, axis bank देखे, अब हम इसको जो है bind करेंगे, 620 के उपर, ठीक है, अब इसमें selling के तरफ हम नहीं देख रहे हैं, next है हमारा bandhan bank, HDFC bank, HDFC bank देखे, यहाँ पर एक correction आपको अगर ध्यान से देखेंगे, correction दिखाई देगी, अगर देखे हम यहाँ पर फिबो नची लेवल से चेक करेंगे, कि अभी यह कौन से लेवल पर यहाँ पर trading कर रहा है, तो finally यहाँ पर देखे, 0.23 के लेवल से यहाँ पर bounce back हुआ है, ठीक है न, यह जो मौरत trading की जो candle बनी हुई है, यह Friday के session के ऊपर यहाँ पर देखे, 0.23 से जो है bounce back लेकर ऊपर की तरफ बनी हुई है, अब अगर यह Tuesday के session में, ठीक है न, अब हमारा पास यहाँ पर दो level है, 1376 के ऊपर निकलता है, तो हम buying side जाएंगे, और अगर यह देखे, 1348 का level break करता है, तो हम यहाँ पर clear cut sell side जाने वाले हैं, next है हमारा ICICI bank, जो ICICI bank यहाँ पर देखे, एक resistance यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, मैं चिछलिए, मैं आपर draw कर देता हूँ, नेक्स्ट है हमारा ICICI bank, तो ICICI bank को भी देखे, यहाँ पर इसको भी हम Fibonacci level लगा कर चेक करेंगे, कि यहाँ पर अभी कौन से level पर trade कर रहा है, तो यहाँ पर देखे, यह भी 0.38 के level से बांस बैक हुआ है, यह जो Friday की जो candle बनी है, यह जो Friday candle बनी है, यह 0.38 के level से ही बांस बैक है, अब इसमें हम buying करेंगे 780 रुपे के उपर, और sell के लिए, अगर देखे, market gap down हो जाता है, और 740 के निचे निकलता है, तो यहाँ पर अब sell set के लिए देख सकते हैं, नेक्स्ट है हमारा KOTEC bank, KOTEC bank में clear cut buying हमारी जो है 1800 रुपे के उपर होगी, और जो है selling हमारी 720 के निचे होगी, नेक्स्ट है हमारा पंजाम नेशनल बैंक, तो पंजाम नेशनल बैंक अभी देखे, यहाँ पर एक resistance based कर रहा है, continue जो है 30 के level पर, 30 का level के उपर closing आती है, फिर इसमें हम buying share देखेंगे, नेक्स्ट है हमारा RBL bank देखे, RBL bank की यहाँ पर अभी बहुत अच्छा pattern मना रहा है, ठीक है, यहाँ पर देखे, correction के बाद continue देखे, एक uptrend आया, एक छोटी सी correction आयी, और correction के बाद finally यहाँ पर एक green candle form होई है, ठीक है, तो अब यहाँ पर अगर आपने buying करने हैं, तो आपको थोड़ सा wait करना है, 215 के उपर की closing आने दीजिए, 215 के closing के उपर यहाँ पर buying कर सकते हैं, और यहाँ पर target हमारा 225, 235 और 245 का होने वाला है, next time हमारा State Bank of India, तो State Bank of India भी देखे, यहाँ पर यह resistance कर रहा है, 235 के लेवल पर, इसको हम buying करेंगे, 215 के उपर की closing आ जाएगी, फिर हम इसको buying side देखेंगे, otherwise यहाँ पर resistance लेकर, अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, तो यह double top pattern भी हमको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, तो यहाँ पर अगर फिर कोई इसके निचे, 227 के निचे कर ट्रेडिंग शुरू कर देता है, तो हमारा target यहाँ पर 291 रुपे कर रहने वाला है, देखेंगे, अब हम बात करेंगे, टेलीग्राम चैनल की बारे में, तो देखेंगे, अगर आप लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल जोईन नहीं की है, तो टेलीग्राम चैनल जरूर जोईन कर लिजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर देखेंगे, मैं आदे आदे के घंटे पर आपको चार्ट पोस्ट करते रहता हूँ, कि बैंक निफ्टी अभी क्या करने वाला है, कौन से लवल पर टेलीग्राम चैनल है, तो यहाँ पर देखेंगे मैंने फ्राइडे के सेशन में यह पहला मैंने चार्ट इस तरह से पोस्ट दिया था, बिखिस्ट कार्ट भी आपको तो हमने तो दो यहाँ पर ट्रेडिंग्र लिए थे, ठीक है एक trade को हमने यहाँ पर लिया था यह जो red candle हमने यहाँ पर बने थी एक मिन्ट के बाद हमने यहाँ पर put buy कर लिया था 27,800 का put buy किया था इसको हमने 452 रुपे में buy किया था और 511 में इसको निकाला था दूसरा हमने buy किया था यहाँ पर यह लेवल जब break हुआ था जब यहाँ पर मैंने यह जो बताया था कि यहाँ पर continue एक घंटा जो है यहाँ पर spend करने के जब यह breakout हुआ था तो हमने यहाँ ब्रेक आउट में trade किया था 27,900 की call बाय करे थी 4,454 में बाय करे थी और इसको हमने 5 96 में हमने इसको exit कर रहा था next देखिए अब देखिए मैं आपको यही चीज बताने कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर clear cut में आप लोग बतायता हूँ अगर यह level break करेगा तो नीचे की तरफ जाएगा अगर यह level break करके उपर sustain करता है तो उपर की तरफ तो इससे क्या है दे जो मैंने आपको फस्ट जो मैंने अभी पिक्चर दिखाई आपको चार्ट की तो यहाँ पर दिखे जब यहाँ पर फाइनली जब breakout आ गया था तो मैंने आपको यह जो है इसका चार्ट मैंने अपडेट किया था और यह जो है देखिए काफी अच्छा 28500 तक यह जो गया थ चार्ट उस दिन प्राइडे के दिन और यहाँ पर हमने यह एक कॉल बाय करी थी जब वहाँ पर breakout आया था 28500 तीन सो 29 रपे में हमने इसको बाय करी थी और इसको हमने नियर बाउट भूक करा था 398 में हमने इसको बूक करा था और एक हमने चौथा ट्रेड लिया था यह ट् यहाँ पर इस लेवल पर मैंने आपको चार्ट जो था इस लेवल पर मैंने आपको बताया था ठीक है न यहाँ पर देखे ब्रेक आउट होने के बाद देखे मार्कित कितना ओपर गया है अगर आप चैनल फॉलो करते हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप यहाँ से अच्छे पैका से पैसे बना कर जा सकते हैं अगर आप टेकनिकल आनालिसी दी सीखना चाते हैं तब भी आप जो है मेरे चार्ट देखकर वहाँ से लेवल ड्रोग करना सीख सकते हैं ट्रेंड गरर करना सीख सकते हैं तो देखि यह ची के ग्यंदिया बड़े गाइग एंडुए पैसा नहीं खाते हैं तो यहाँ पर ote Grade करते हैं अगर ऑप हमकोगं करना चाते हैं तो किलका कोर्स जोइन करना साथ चाहते हैं तो डिस्क्रिशन में मीरा लिंक दिया हुआ है आप वहाँ से मुझे वर्टसप कर सकते हैं 9878137600 पर और वहाँ से आप सारी कोईरी कर सकते हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा आज के लिए इत